हेलो वीवर्स कैसे हैं आप सब मेरी किचें शालूज लब बुक में आपका स्वागत है आज मैं आपको इंस्टेंट ब्रिक्पस्ट रेसिपी दूँगी जो कि बहुत टेस्टी और बहुत आसानी से बनकर रेडी हो जाती है बहुत जटपट बन जाती है और इसको हम ब्रेड इसको बनाना आए फटा-फट देख लेते हैं कैसे क्या करना है तो फ्रेंट्स इस इजी नाश्टे को बनाने के लिए सबसे पहले एक पैन में लिया है मैंने लगबक दो ग्लास के करीब पानी अब इसमें हाफ कप हम मतर एक कर देते हैं अक अच्छी मतर है तो इसको हमें बॉइल करना है पर कम्प्रीटली बॉइल नहीं करेंगे हम इसको हम सिर्फ 50% तक गलाएंगे ये देखे मतर हमारी 50% गल चुकी है अब इसको हम स्ट्रें कर लेंगे एक्सेस वाटर को ड्रेन कर देंगे और मतर को निकाल कर हम मिक्सी के जार में एट करेंगे चोटे वाले म देखे इस तरह से तोड़ दीजे और चारो ब्रेट स्लाइस को इस तरह से हम तोड़कर मिक्सी के जार में डाल देंगे यह देखे यहाँ पर हमने चारो bread slice को यह देखे कट करके हातों से तोड़कर ready कर लिया है अब फ्रेंट्स इसमें हम add करेंगे water साथ हम इसमें add करेंगे नमक तो ये देखिए लगबग half cup के करीब मैं इसमें पानी आट करूँगे ये देखिए आधा कप पानी है जो मैं इसमें आट कर रही हूँ इसके साथ ही half teaspoon के करीब हम इसमें नमक आट कर देंगे अब mix का ठका नम लगाएंगे और इसको हम पीस लेंगे ये देखिए कुछ इस तरह से ये पिसका रेडिया आपको मिलेगा आप देख सकते हैं काफी गाड़ा है ये तो हमें बिल्कुल इसकी consistency ऐसी ही चाहिए इतना ही गाड़ा हमें पेस चाहिए इससे आप बिल्कुल इसको पतला ना रखें इसलिए पानी बहुत limited ही डाले जिस तरह से मैंने बताया है अब यहाँ पर देखिए फ्रेंट्स यहाँ पर हमने मटर को crush करके रखा हुआ है ये देखिए इस तरह से दरदरा मैंने इसको कर लिया है इसके साथी दूसरे बाउल में आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने ब्रेट, पानी और नमक को ये देखिए पीस कर पेस्ट बना लिया है तो ये जो crush की हुई मटर है इसको हम इस पेस्ट में एट कर देंगी इसके साथी देखिए इसमें हम दो इंच अद्रक का तुकड़ा काट कर एट कर रहे है लगबग दो से तीन हरी मिर्चो को भी काट कर आप एट कर दीजे इसके साथी देखिए आधी चम्मच के करीब मैं इसमें चिली फ्लेक्स एट कर रही हूँ इसके साथी एक चम्मच के करीब इसमें जीरा यानि की क्यूमिन सीट्स भी एट किये जा सकते हैं नमक आप टेस्ट कर लीजे अगर आपको कम लग रहा हो तो आप इसमें एट कर सकते हैं वैसे मैंने ब्रैट को जब पीसा था तब भी मैंने नमक एड़ किया था इसलिए मैं अभी नहीं एड़ कर रही हूँ अच्छे से मिक्स कर लीजे और यह जो हमारा मिक्सर है यह हमारा नाश्टा बनाने के लिए बिल्कुल रेडी है तो आप देख सकते हैं आपको कुछ भी मैंने पैन को गरम कर लिया है थोड़ा से रिफाइंड ओयल और पैन को मैंने गरम कर लिया है अब इस तरह से आप थोड़ा थोड़ा पेस्ट दे लिजे इस तरह से स्पून में लेते जाए और कुछ इस तरह से इसको तगे पर डालते जाए तो लगबद एक चमच मैं यहा कि यहां तक ही आप इसको कुरियंडर चटनी जो होती है डोसे और इडली के साथ जो खाई जाती है उसके साथ भी बहुत टेस्टी लगता है किसी की रेसिपी आप जानना चाहें तो आप मेरे कॉमेंट सेक्शन में लिखकर मुझसे पूछ सकते हैं साथी आपको चैनल पर भी इसकी रेसिपी मिल जायेंगी और यह देखे मीडियम फ्लेम पर आप इसको नीचे से सिखनें देजियेабरें एक मिन्स के बाद ढ़कन लगा दीजीए और लगबग 2 मिन्स تक हम इसे पकाईंगे 2 मिनिट के बाद ढ़कन को हटाएंगे और च्एक करेंगे नीचे से यह तो फ्रेंड्स बहुत ही आसान नाश्टा है और आपने देखा बहुत कम इंग्रीडिन के साथ तुरंद बनकर रेडी हो जाता है आप इसको कभी भी बना सकते है तो अच्छे से दोनों साइट से आप इसको कलाराने तक सेख लीजे और ये नाश्टा मारा बनकर बिल्कुल र और विंटर सीजन में तो स्पेशली आप इसको गरम-गरम सर्फ कीजे शाम के नाश्टे में भी आप इसको फटाफट बनाकर सर्फ कर सकते हैं चाय और कॉफी के साथ तो ये नाश्टा बहुत ही बढ़िया लगेगा तो कम तेल में बना हेल्दी नाश्टा आप भी तो यह देखिए नाश्ता हमारा बनकर बिल्कुल तयार है इसको उम प्लेट में निकाल लेते हैं और मैं जा रही हूं इनको इंजॉय करने के लिए और आप भी इसको घर में बनाकर जरूर इंजॉय कीजिएगा और मेरे साथ अपनी व्यूस जरूर शेयर कीजिएगा अगर आपको यह रेसिपी अच्छी लग रही हो तो जल्दी से लाइक का बटन दबा दीजे सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और कॉमेंट करके मुझे बताना मत भूलिएगा कि आपको मेरे यह रेसिपी कैसी लगी तैंक यू सो मच फॉर वाचिंग आप रखिए अपना ख आपके साथ बाई